नमस्कार आप देख रहे हैं दान्यूस मेरानी गुपता आपके साथ बड़ी ख़वर सामने आ रही है आपको बता दे कि यूट्यूबर मनीश कर्षप ने आज बिहार पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है दरसल पिछले कई दिनों से लगातार तमिलनाडू में प्रवासियों के मामले को लेकर के वो सुर्खियों में चुर रहे थे और इस बीच देखने को मिला कि कैसे बिहार पुलिस ने पहले तो उनके अकाउंट को सीज किया इसके बाद उनके घर को जब्त करने के लिए बेतिय पहुंच गए थी जिसके बाद अब मनीश करशफ सामने आ गए हो और उन्होंने सरेंडर कर लिया है लेकिन इस बीच सवाल जो है वो बिहार सरकार को लेकर के उठ रहा है लोगों का कहना है कि क्या सच के लिए आवाज उठाना ब्रहस्टाचार के खलाफ लड़ाई लड़ रहा है लोगों का कहना है कि आखर मनीश करशफ ने ऐसा क्या गलत किया था अगर उन्हें जिस तरीके से वो उनकी तमाम जो खबरे होती है लगातार वो ब्रहस्टाचार को लेकर के बेबाग तरीके से बोलते हैं इसी के साथ ही बिहार पुलिस और प्रशासन सरकार को लेकर के लिए बेतिया पुलिस पहुंच गई थी जिसकी वजह से उन्होंने सरेंडर कर दिया तमलनाडु में बिहारी मजदूरों पर हमले का फेक वीडियो बनाने और उसे वारल करने के आरोप में यूट्यूबर मनीश कर्षप ने सरेंडर किया है पता दे कि मनीश ने बेतिया महानवा गाओं में पुलिस ने कुर्की की कारवाई शुरू भी कर दी है बता दे कि मनेश कर्षप के सरेंडर पर ई ओ यू ने बताया कि तमलनाडु में बिहारी मजदूरों पर हमले के फरजी वीडियो बनाने के केस में वांटेड मनीश कर्षप ने सरेंडर किया है बता टीमे कल से लगातार उसके ठिकाने पर छापे मारी कर रही थी जिसके बाद शनी बार को मनीश कश्चप के मजौलिया थाने में घर पर कुरकी की गई है और इसके बाद उसने सरेंडर कर दिया है बतादे के मामले में मनीश कश्चप पर पटना में तीन एफाई आर दर्ज है इसमें दो केस आर्थी कापरा दिकाई यानि की ई ओ यू ने तमिलनाडू बिवात पर फेक वीडियो बनाने को लेकर दर्ज किया है वही तीसरा केस अपनी जूठी गिरफतारी की बात वारल करने को लेकर के केस दर्ज किया है बता दे कि इदर पलशिम चंपारण में भी उ आपको बता दे कि इससे पहले बिहार आर्थी कापराद एकाई ने मनीश करशप के खातों को फ्रीज कर दिया था और मनीश करशप और इसी के साथ उसके यूट्यूब चैनल से संबंद च्वार बैंक खातों में जमा 42 लाख रुपे से अधिक राशी को फ्रीज किया गया ह बता दे कि फेक वीडियो मामले में मनीश के खलाफ वरंट जारी होने के बाद उसकी गिरफतारी के लिए पटना से ले करके दिल्ली समेत अन्य शहरों में छापे मारी भी की गई है इसी के साथ ही ADG मुख्याले के मुताबिक तमिलनाडू मामले में जाज कर रही टीम ने व तो युव को अनिल कुमार और आदत कुमार को मज़दूर दिखाया गया है और अस वीडियो को मनीश कशप के साथी और गोपाल गंज के रहने वाले राकेश कुमार रंजन ने शूट किया और 6 मार्च को उसे अपलोट किया शुरवास से ही ये वीडियो संदिक्द थी बत चाना के तहद बंगाली कॉलोनी में एक घर किराय पर ले रखा है और इसी जगहा पर इसने ये वीडियो को अपने दोनों साथियों के साथ मिल कर शूट किया था बता दे कि इस बात को लेकर के पूस्ताच में राकेश ने ये कबूल भी किया है और इसने खुलासा किया है क पानिल कुमार वा आदत कुमार को नामज़त किया गया है राकेश को गिरफथार कर लिया गया है और साथी तमिलनाडू मामले पर अब यूट्यूब मनीश कश्चप पर पटना में दूसरी एफ आइयार दर्श कर ली गई है दूसरा केस भी आर्थिक आपराद एकाई नही इसकी पुस्टी की है साथी एफ आयार नमबर चार टेइस एक फरजी वीडियो को वाइरल करने के मामले में दर्श किया गया है बता दे कि जिस तरीके से ये जो सरेंडर की खबरे सामने आई है उसके बाद से लगातार तमाम लोगों की रियक्शन भी सामने आ रहे हैं जो क की वज़े से उनके बैंक अकाउंट को पहले फ्रीज किया गया फिर उनके घर की कुर्की करने के लिए पुलिस पहुंच जाती है और जब खुद सरेंडर कर दिया मनीश कश्यप के द्वारा तब जाकर कि वावाही बिहार पुलिस खुद को देती हुई नजर आ रही है इस जबलप्मेंट के नाम पर लगातार लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है और जो पैसे हैं वो बंडर बाट कर लिये जाते हैं तमाम मुद्दों को ले करके काई सारे वीडियो उनके यूट्यूब चैनल पर अपलोट किये गए हैं और शायद यही जो चीजे हैं वो बिह अगर उन्हें गिरफतार किया जाता है इस तरीके से फर्जी मामले में बिना उन्हें कुछ बताय हुए बिना किसी सच्चे सबूत के इस तरीके से जुटे आरोप लगा कर अगर उन्हें बिहार पुलिस से गिरफतार करती है तो 180 दिन के अंदर ही बिहार में सरकार गर हाली है महागडबंधन की आपको बता दे कि मनीश कर्षप की जो इमेज है वो कहीं न कहीं एक रास्टवादी पत्रकार की रूप में लोगों के सामने हैं और यहां पर कई लोग जो है उनके समर्थन में लगातार ट्वीट करते हुए नजर आ रहे हैं और इस वक्त ट्रेंड करते थे यह लोगों को पसंद आती है यह चीजे और इस वज़े से लोग जो है मनीश कर्षप का समर्थन करते हुए दिखाई दे रहे हो और साथ ही बिहार सरकार से सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर मनीश कर्षप को इस तरीके से रिप्रेजन क्यों किया जा रहा है जैसे कि बिहार पुलिस ने किसी बड़े आतंगबादी को पकड़ लिया हो या फिर किसी बड़े साजश का भांडा फोड कर दिया हो फिलाल जो आवाज है वो इसलिए उठ रही है क्योंकि मनीश कर्षप जो है खासकर युबाओं से प्रिरित न्यूज बनाया करते थे युबाओं युबाओं किस तरीके से बिहार में परिशान है तो यह इन चीजों को लेकर के वो अपनी ख़बर दिखाते रहते हैं और यही चीजे जो है कही न कहीं बिहार सरकार के लिए सिरदर्दी बन गई है ऐसा भी लोग इस वाक्त सोशल मीडिया पर कह रहे हैं फिलाल इस ख़ब को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आगी के और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले